Hi guys, welcome to M R Kumawat technician channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो गाइस, अगर आप नए टेक्नीशियन हैं और अभी नया काम सीख रहे हैं या सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक बने रहें। तो गाइस, ये बी पी एल कंपनी का पोर्टेबल चौदह इंची C R T T V है। तो इसमें प्रॉब्लम ये है कि ये जो स्क्रीन है ऊपर से और नीचे से दोनों साइड से कम हो चुका है। इसे हम वर्टिकल का फॉल्ट बोलते हैं। ये इसका किट है। तो गाइस, इसका आईसी का नंबर जो है वो कुछ इस प्रकार है। इसके आईसी के नंबर है एल ए छिहत्तर नौ सौ इकतीस ए डी ई। ये इसका जो है मेन सिस्टम आईसी है। बाजू में जो लगा है ये इसका मेमोरी आईसी है। तो हमें खैर इसमें वर्टिकल का फॉल्ट है, तो देखते हैं वर्टिकल फॉल्ट में क्या समस्या है। यहाँ पर इसका आप देख सकते हैं, मैं इसको थोड़ा घुमा देता हूँ। ये जो आप देख सकते हैं ये वाला, ये एल ए अठहत्तर जीरो चालीस एक आईसी लगा हुआ है, ये इसका वर्टिकल आईसी है। तो हम देखते हैं इस वर्टिकल आईसी पे सबसे पहले हम देखेंगे कि जो इसके वोल्टेज है वो प्रॉपर अवेलेबल है कि नहीं है। तो इसके लिए हम हमें एक मीटर की ज़रूरत पड़ेगी, डिजिटल मीटर की। इसको हम एक पिन को यहाँ ग्राउंड कर लेते हैं और इसको मीटर को हम डीसी मोड पे कर लेते हैं। ये यहाँ देख सकते हैं आप, डीसी मोड पे है। मैं इसका वोल्टेज जो पावर है वो ऑन करता हूँ तो यहाँ पे बारह वोल्ट की सप्लाई है। ये भी प्रॉपर वर्टिकल आईसी पे सप्लाई चेक करते हैं। यहाँ पे हमें छब्बीस वोल्ट अवेलेबल है, यहाँ पे भी पच्चीस वोल्ट अवेलेबल है, यहाँ पर दो पॉइंट चार वोल्ट अवेलेबल है। तो वर्टिकल की जो सप्लाई है वो गाइस कुछ इस प्रकार है इसकी। तो यहाँ पर हम सबसे पहले देखते हैं कि यहाँ पे कोई फिल्टर तो ख़राब नहीं है।
तो गाइस आप देख सकते हैं, तो ये जो वर्टिकल आईसी है इसके बाजू में ये यहाँ एक कैपेसिटर है, इसको आप ध्यान से देखेंगे तो ये थोड़ा सा फूल चुका है। तो हम सबसे पहले कैपेसिटर को रिप्लेस करके देखते हैं कि हमारा फॉल्ट दूर होता है कि नहीं है। तो गाइस मैंने ये कैपेसिटर बाहर निकाल लिया है। यहाँ आप देख सकते हैं ये यहाँ पर लगा हुआ था कैपेसिटर। तो इसका इधर वाला जो पॉइंट है पॉजिटिव है और ये जो डॉट बना हुआ है वाइट कलर का बिंदु, ये इधर ये माइनस होता है। तो ये मैंने कैपेसिटर जो है बाहर निकाल लिया है। इसकी वैल्यू हम देखते हैं क्या है। तो ये हज़ार एम एफ डी पच्चीस वोल्ट का कैपेसिटर है। तो ये ये देखो आप यहाँ से देख सकते हैं ये फूल चुका है। तो मैं इसको रिप्लेस करता हूँ। ये हज़ार एम एफ डी पैंतीस वोल्ट का कैपेसिटर है जो नया है मेरे पास। तो मैं इसको यहाँ पे लगा लेते हैं। ये आप देख सकते हैं मैंने कैपेसिटर लगा दिया है और सोल्ड कर दिया है। तो ये बाकी जो एक्स्ट्रा इसकी पिनें बची हैं तो हम इसे कटर की सहायता से कट कर देंगे ताकि किट में कोई और प्रकार की शॉर्टिंग नहीं है। इसको बाजू से थोड़ा साफ कर लेंगे ब्रश से ताकि कोई किट में और कोई पेस्ट की वजह से फॉल्ट ना हो। आप देख सकते हैं ये जो कैपेसिटर था अपना यहाँ पर, ये मैंने चेंज कर दिया है। ये डॉट वाली साइड में इसका माइनस है, ये इधर प्लस है। तो मेरे वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप अगर मेरे वीडियो पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें और मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये मेरा वीडियो कैसा लगा। तो गाइज़ ये टीवी एकदम ओके हो चुका है। हम इसको एवी मोड पे कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं एकदम सेट ओके है, पिक्चर आ चुका है। वर्टिकल जो फॉल्ट है अब हमारा दूर हो चुका है।